दोस्तों, Taarak मेहता शो में होने वाली है दया की Entry और क्या दया की Entry से पहले ही Jethalal को Chalu Pandey giraftar कर लेंगे? तो गाइस जो अपकमिंग प्रोमो आया उससे देखकर तो ऐसा ही लग रहा है कि Chalu Pandey आए हैं Jethalal के घर उसको under Arrest करने। लेकिन यहाँ पर दोस्तों कोई भी वजह नहीं लग रही कि आखिर Chalu Pandey क्यों आए हैं। अब दोस्तों आपको याद होगा कि जब Taarak Mehta इस शो के प्रोमो में आए थे तो उन्होंने बोला था कि क्या हम अहमदाबाद जा भी पाएंगे और अगर नहीं गए तो क्या चीज़ होने वाली है। तो गाइस ऐसा लग रहा है कि यहाँ पर सुंदरलाल और दया की वजह से ही या फिर सुंदरलाल की वजह से ही Chalu Pandey Jethalal को पकड़ने आए होंगे। और दोस्तों इस तरह से Taarak Mehta और Jethalal दोनों का ही अहमदाबाद जाना भी कैंसिल हो जाएगा, अगर ये दोस्तों सपना नहीं है तो। जी हाँ दोस्तों, तो ऐसी जब भी कोई चीज़ होती है ना तो मोस्टली चांसेस होते हैं कि वो कोई सपना निकले। अब हो सकता है कि Jethalal का सपना हो, लेकिन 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 अब यहाँ पर जो भी चीज़ निकलती है वो देखनी काफ़ी ज़्यादा इंटरेस्टिंग होगी, क्योंकि शो में भी इस तरह से दिखाया जा रहा है कि दया की Entry होने वाली है। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि दिवाली के दिन जो गड़ा फैमिली का जो हाउस है उसमें सबसे पहले दिया प्रज्वलित करने के लिए दया को ही चुना गया है। तो हाँ गाइस, यहाँ पर काफी इंटरेस्टिंग चीजें होने वाली हैं, क्योंकि दोस्तों मैं ऑलरेडी कई बार बात कर चुका हूँ काफी टाइम पहले से ही कि जब भी दया की Entry होगी ना तो उससे पहले बहुत ही इंटरेस्टिंग स्टोरी दिखाई जाएगी। और इन्होंने क्योंकि दिवाली का जो एपिसोड है वो भी इतना डिले कर दिया है, मतलब रियल लाइफ दिवाली कब की जा चुकी है। तो हाँ गाइस, इन सब चीज़ों से यही लग रहा है कि दया की Entry हो जाएगी, क्योंकि Taarak Mehta शो में भी अभी भी डाउट बोलते हैं कि फिर से उनका प्लान कैंसिल तो नहीं हो गया। तो हाँ, ये चीज़ अभी भी उन्होंने सस्पेंस रखी है कि दया की Entry होगी या नहीं, लेकिन वो एज अ सरप्राइज दया की Entry करवा ही देंगे अब की बार, क्योंकि यार पहले भी शो काफ़ी ज़्यादा नेगेटिविटी झेल चुका है। मतलब जो भी आसित मोदी से रिलेटेड कॉन्ट्रोवर्सीज हुई थी, उसके बाद जब पोपटलाल की इन्होंने शादी नहीं करवाई थी तो भी इन्होंने अपोलॉजी पोस्ट डाली थी अपने सोशल मीडिया पर। तो मुझे नहीं लगता कि फिर से एक बार अपोलॉजी पोस्ट डाली, डालेंगे कि भाई हम दया की Entry करवा देंगे। लेकिन हाँ दोस्तों, यहाँ पर देखते हैं कि आगे स्टोरी कैसे प्रोसीड करती है। बाकी दोस्तों आप इसके बारे में क्या सोचते हो यार, कमेंट सेक्शन में जरूर बताना। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक जरूर कर देना और चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल ऑन कर लेना, ताकि Taarak Mehta से जुड़ी सभी अपडेट्स आप टाइम टू टाइम पा सकें। तो फिलहाल इस वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।